हेलो दोस्तों, आपने YouTube की सबसे बेहतरीन वीडियो पे क्लिक किया है। दोस्तों, आप यही जानना चाहते हैं कि ऐसा क्या हुआ कि आपका एग्ज़ाम में आपका कोई लीकेज हुआ है। आपको यह सुनकर दुख भी हो सकता है और आपके अंदर एक खुशी भी हो सकती है। तो दोस्तों, इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मैं आपको यहाँ पर पूरी जानकारी देने वाला हूँ कि आपका पेपर क्या लीक हो सकता है, आपके पेपर में ऐसा क्या हुआ कि आपका पेपर दोबारा होना चाहिए। ठीक है गाइस, ये गलती मत करना जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अगर आज आपने 100% यह वीडियो देख लिया तो दोस्तों आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा, आपको पता चलेगा कि आगे क्या करना है, अभी आपको क्या करते रहना चाहिए। ठीक है, इसी बात पे अगर आप लोग ठीक है लाइक करते हुए ज़रूर चलेंगे, सपोर्ट करेंगे वीडियो को और मुझे बताएंगे क्या पेपर में ऐसा होना चाहिए। आगे बढ़ लेते, पूरी जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल को ऑल कर लेंगे ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिलते रहे। अब मैं आपको बता देता हूं कि क्या ये इस नोटिस आपका जो एसएससी ने जो नोटिस दिया है इसमें क्या-क्या लिखा हुआ है, क्या-क्या यहाँ पर ऑफिशियल न्यूज़ है, पूरा जानकारी मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों ये रहा आपका नोटिस। आपको मैं बता देता हूँ कि कितने परसेंट आपके चांस है कि आपका एग्ज़ाम यहाँ पर, आपका यहाँ पर paper leak हुआ है, क्या आपका पेपर ये दोबारा नहीं होगा या कैंसिल हो जाएगा। 1 या 2% आपके चांस है, लेकिन 98% ऐसे चांस है जिसमें आपका पेपर यहाँ पर कैंसिल नहीं होगा। आपको गलती क्या नहीं करनी है, सारी जानकारी मैं इसी वीडियो में देने वाला हूँ। ठीक है, अब आप लोग यहाँ पर देख लो, हरियाणा टीजीटी एग्जामिनेशन 2023 आपका ये नोटिस है। नोटिस में क्या बताया गया है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो, नोटिस में आपको बोला गया है क्या, dear student, most importantly we are going to inform you regarding postpone of HSSC TGT examination which was held. कब हुआ था ये आपका? मई 29 और 30 में जितने भी आपके एग्जाम हुए, if there any कोई चीटिंग इसमें है, लीकेज है in this examination, we are investigating, हम उसकी जांच पड़ताल कर रहे हैं। If the investigation सही निकला, turn out to be correct, then we will take the strict action and try to give you the best result. Further information you can visit official website. अब देखो, अब इन्होंने बोला है कि हम जांच पड़ताल कर रहे हैं, अगर आपका पेपर कैंसिल होता है तो ये आपके लिए खुशखबरी भी हो सकती है और आपके लिए ये दुख की बात भी हो सकती है। अब मैं जो आगे जानकारी देना वा-, देने वाला हूँ, अगर आपको वीडियो पसंद आई लाइक करके जरूर जाना। जो मैं आगे जानकारी दूंगा वो जो बच्चा देखेगा उसको पता चलेगा अब हमें 100% सिलेक्शन लेने के लिए क्या करना है। आगे बढ़ लेते हैं, पूरी जानकारी ले लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका पेपर कैंसिल होने के चांस है वो कम है, लेकिन अगर होता है तो यह आपके लिए खुशखबरी है। आपका पेपर किसी का, सभी बच्चों का यहाँ पर पेपर अच्छा नहीं हुआ, कुछ बच्चों का एक्सीलेंट हुआ है तो कुछ बच्चों का यहाँ पर पेपर छूट गया है या किसी वजह से पेपर टफ था। अब आप एक चीज़ देखो, पेपर के एक या दो परसेंट चांस है कि आपका पेपर दोबारा हो सकता है। अगर आपकी कोई भी राय है तो मुझे कमेंट करके बताना आप लोग कि क्या पेपर कैंसिल होना चाहिए, ठीक है। और अगर आप लोग रियल कट ऑफ जानना चाहते हो, रियल कट ऑफ बिल्कुल इस एग्जाम की रियल कट ऑफ क्या जाएगी, उसका लिंक, उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आपको रियल कट ऑफ के बारे में, ठीक है, अगर आपको पसंद आ रही है वीडियो लाइक करते रहेंगे और उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। कट ऑफ के बारे में आपको पता चल जाएगा क्या आपकी कट ऑफ जाएगी, वही आपकी बिल्कुल कट ऑफ जाने वाली है जो लिंक मैं आपको दे रहा हूं। और जिनका एग्जाम बचा हुआ है, जिन बच्चों का भी एग्जाम बचा हुआ है, किस किस का बचा हुआ है, एसएसटी का, आपका आर्ट्स का और आपका इंग्लिश का, तो ये एग्ज़ाम आपके बचे हुए हैं। जिनका भी एग्ज़ाम है तैयारी करते रहें। अगर आप लोग तैयारी छोड़ोगे, ये गलती करोगे तो फिर आपका अगर पेपर हुआ तो ये आपके लिए खतरे की बात हो सकती है। ध्यान लगा के पढ़ते रहेंगे, अपना एग्ज़ाम क्रैक करेंगे, ठीक है। अगर आपको ये लगता है कि पेपर कैंसिल होना चाहिए, आपको खुशी हो रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको दुख हो रहा है तो कमेंट मत करना, ठीक है गाइस। तो लाइक करके जरूर जाएंगे अगर आपको ये वीडियो आज पसंद आई, ठीक है। पहली बार चैनल पे आए हो सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। कट ऑफ का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और एक जानकारी और मैं आगे दे देता हूं इस वीडियो में, आगे बढ़ लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपके कम ही चांस है पेपर कैंसिल होने के। मैं बस एक चीज़ आपसे पूछता हूँ कमेंट करके, अगर आपका ये मुझे बताएंगे कितनी डेट को आपका एग्ज़ाम था, कौन सी शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम था, ठीक है। अब की बार मैं आपके सारे रिप्लाई देने वाला हूँ। कौन सी शिफ्ट में एग्ज़ाम था, कौन सी क्या बोलते हैं उसको, कौन सी डेट में, कौन सी शिफ्ट में, पेपर का लेवल कैसा था, आपका नेम क्या है और आपका आ, क्या बोलते हैं उसको, आप कहाँ के रहने वाले हो, आपका होम टाउन कहाँ पर है, आपका पेपर टफ था, आपका पेपर हार्ड था, आपका पेपर इजी था, और आपको ये बताना है कि पेपर कैंसिल होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे, ठीक है गाइस। I think दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आप चाहते हैं पेपर कैंसिल हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको लगता है आपको अच्छी लगी है वीडियो तो तुरंत मेरे कहने से पहले लाइक करके जाना। अगर आपको मम्मी पापा के सपने पूरे करने हैं, सिलेक्शन लेना है और पहली बार चैनल पे आए हो सब्सक्राइब भी कर देंगे। आगे बढ़ लेते हैं, पूरी जानकारी आपके लिए ये जो जानकारी है वो समाप्त हो चुकी है, ठीक है।